जय हिंद और नमस्कार सारे महत्वाकांक्षी छात्र एवं अन्य दर्शकों, ग्रोथ मोड UPSC के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर प्रतिदिन प्रदर्शित होने वाले संशोधित संपादकीय विश्लेषण के सत्र जो संधि सेवा एवं अन्य प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण है, इसमें मैं आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। मैं हूं आपके साथ ध्रुव जानी। आज का दिन यानी 2 अगस्त 2021 का दिन हम लोग दो महत्वपूर्ण मुद्दों के बारे में बात करेंगे। दोनों ही तंत्री लेख में ही है, दोनों की दोनों ही संपादकीय लेख में ही है। एक Indian Express से है, एक The Hindu से है। दोनों ही टाइटल आपको दृश्यमान है। सबसे प्रथम मुद्दे में हम लोग Creamy Layer और उसके संबंधी जो मुद्दे हैं उसके बारे में देखने का प्रयास करेंगे। कैसे Creamy Layer का इवोल्यूशन हुआ वो देखेंगे, आज क्या परिस्थिति है वो, आज सरकार की क्या राय है इत्यादि चीज़ों पर हम लोग ये प्रथम मुद्दे के ऊपर बात करेंगे जो अपने आप में परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है। दूसरे बिंदु में हम लोग अर्थतंत्र के बारे में समझेंगे कि पोस्ट कोविड रिकवरी में भारतीय अर्थतंत्र जो है उसका क्या हाल है। जैसे हमने देखा था कि एक बहुत ही स्टीप डिप के बाद, यानी कि एक बहुत ही गिरावट के बाद हमने वी शेप रिकवरी जो है हमारी, हमारे अर्थतंत्र ने वो लेना शुरू की थी, मगर आज यह जो रिकवरी है वो के शेप है। तो समझेंगे कि यह के शेप क्या है, किसे के शेप रिकवरी कहते हैं और भारत के साथ ये कैसे जुड़ा हुआ है। दोनों ही चीज़ें परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए यहाँ चयनित है। अन्यथा लेख तो जो होते हैं वे कई सारे छपते हैं, मगर इनमें से जो महत्वपूर्ण हो वही हमें काम लगते हैं, वही हमारे लिए काम के हैं। तो इन दो मुद्दों के ऊपर बात करेंगे। पहला लेख जो है वो Indian Express से है और दूसरा जो लेख है इकोनॉमिक्स का वो है The Hindu से है। साथ ही में जैसे आपको मालूम है हमारी अधिकांश चर्चा इस सत्र के तहत हिंदी में रहती है। यहाँ जो स्मार्ट आर्ट्स तैयार किए जाते हैं वो सारे इंग्लिश में रहते हैं, मगर हमारा जो कन्वर्सेशन लैंग्वेज है वो यहाँ हिंदी रहता है। मैं इंग्लिश शब्द एवं इंग्लिश भाषा का उपयोग करता हूँ, मगर मुख्य रूप से हिंदी में ही यह सारी चर्चा होती है। शुरू करेंगे हमारी आज की मुख्य बात, यानी कि प्रथम बिंदु डिफाइनिंग द Creamy Layer. देखिए, Creamy Layer जो अपने आप में एक ऐसी लेयर होती है कि जो प्रिविलेज्ड है, यानी कि एक ही कम्युनिटी में अन्य समूह के, अन्य समूह के साथ अगर हम तुलना करें तो वो जो लेयर है वो Creamy Layer है, अधिक प्रिविलेज है। तो यहाँ देखेंगे कि क्या है, और आज की जो Creamy Layer है और उसकी जो बात है वो मात्र और मात्र ओबीसी के साथ जुड़ी हुई है, बैकवर्ड कास्ट के साथ जुड़ी हुई है। अन्यथा Creamy Layer शेड्यूल कास्ट का भी भाग होते हैं, Creamy Layer शेड्यूल्ड ट्राइब्स का भी भाग होते हैं। तो समझेंगे, बहुत विशाल मुद्दा है, मगर उसे संक्षिप्त और प्रिसाइज बनाने के लिए, सचोट बनाने के लिए कुछ बिंदुओं के तहत, एक कार्यसूची के तहत हम लोग हमारी चर्चा शुरू करेंगे। सबसे प्रथम कवर देख लेते हैं। देखिए, बैकवर्ड क्लास यानी कि जो पिछड़ा हुआ वर्ग है, चाहे वो आर्थिक हो चाहे वो सामाजिक हो, इनमें दो चीजें हैं। एक है Creamy Layer दूसरा है नॉन Creamy Layer. अब देखना है कि ये Creamy Layer और नॉन Creamy Layer क्या है, जो आरक्षण के जो फायदे हैं वो किससे मिलते हैं, Creamy Layer को मिलते हैं, नॉन Creamy Layer को मिलते हैं, इत्यादि चीजें हम यहाँ आज समझेंगे, पूरी चीज को स्पष्ट करेंगे। रही बात कार्य सूची की, तो there are four points, broad four points which includes why news चर्चा में क्यों है, what is Creamy Layer and how it is defined, Creamy Layer क्या है और कैसे ये परिभाषित होती है, what is happening now, आज के समय वर्तमान परिस्थिति क्या है, and has it been ever revised and government stand on it. तो ये दो मुद्दे हम यहाँ साथ में देख लेंगे। तो ये कुल मिलाकर चार बिंदुओं के ऊपर हमें बात करनी है, जिनमें आज न्यूज में क्यों है वो देखना है, Creamy Layer क्या है, कैसे परिभाषित होती है वो देखना है, plus what is happening now, वर्तमान परिस्थिति क्या है, और साथ ही में क्या क्रीमी लेयर्स या क्या जो ये क्राइटेरिया है Creamy Layer का, जो क्वालिफिकेशंस है, क्या वो कभी भी इसमें फेरफार किया गया है या नहीं किया गया, प्लस गवर्नमेंट का आज का स्टैंड देखेंगे। तो यह कार्यसूची के तहत ये पूरे मुद्दे को हम लोग स्पष्ट करेंगे। देखेंगे वाई न्यूज से शुरू करेंगे। दो बिंदु, एट एमपीज यानी कि आठ सांसदों ने लोकसभा में प्रश्न उठाया है और ये प्रश्न Creamy Layer संबंधी जो क्राइटेरिया है उसे रिवीजन करने के लिए है कि क्या जो आज क्राइटेरिया चल रहा है, जो, जिसे बदलने की जो है बारी आ गई है, जिसे बदलने का समय आ गया है, तो सरकार इसके ऊपर क्या प्रतिक्रिया दे रही है, जो है क्या काम कर रही है, इत्यादि चीजों पर यहाँ आठ एमपीज ने कुल मिलकर यहाँ प्रश्न उठाया है। यह जो मानसून का सत्र चल रहा है, वर्तमान सत्र 2021 का, इसी सत्र में ये प्रश्न उठा है, इसीलिए ये हमारे चर्चा का जो है बिंदु है या मुद्दा कह सकते हैं। On the other hand, revision of criteria for Creamy Layer is long pending task ahead of parliament. Yes, ये एक काफी समय से ये एक पेंडिंग प्रश्न है जो पार्लियामेंट के सामने है, मगर किसी ना किसी वजह से इसके ऊपर पार्लियामेंट कार्य नहीं कर पा रही है, चाहे वो कोरोना महामारी हो, चाहे वो विपक्ष का सत्र में हंगामा हो, कारण कोई भी हो, मगर यहाँ सरकार इस मुद्दे के ऊपर आगे नहीं बढ़ रही है। इसी के कारण कुछ सांसदों ने इस मुद्दे को लेकर प्रश्न उठाया है हमारे लोकसभा के गृह में। अब देखेंगे what is Creamy Layer. फिर से तीन बिंदु, एक के बाद एक बिंदु हम लोग देखेंगे। सबसे प्रथम हमें देखना है कि 1954 ministry of education and in 1979 mandalcommission, जिसे सेकंड ओबीसी कमीशन कहते हैं, इनके द्वारा ऐसा सजेशन दिया गया कि कुछ प्रतिशत, कुछ प्रतिशत जो बैठक है, जो जगह है, वो आरक्षित रखनी चाहिए। किनके लिए? ओबीसी के लिए, शेड्यूल्ड कास्ट के लिए और शेड्यूल्ड ट्राइब्स के लिए।
Certain percentage should be reserved for SC, ST and OBC in education, यानी कि शिक्षण में व रोजगारी में, सरकारी नौकरियाँ हो चाहे चाहे वो किसी भी विद्यापीठ की बैठक है हो, ठीक है, दोनों में इन वर्गों को कुछ प्रतिशत आरक्षण जो है वो मिलना चाहिए, ऐसा यहाँ मंडल कमीशन भी ने भी सिफारिश दी 1979 में, और उसके पहले 1954 में भारत का जो शिक्षण मंत्रालय है उसके द्वारा भी यही अनुशंसाएँ आई थी। अब समझते हैं क्या है ये creamy layer. The creamy layer is a small section of a marginalized community. Yes, जैसे मैं मालूम है मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटी जो सीमांत समूह है, जिनके द्वारा कितने बरसों से मेन स्ट्रीम जो आबादी है उसके द्वारा अत्याचार किए जा रहे हैं, जो बहुसंख्यक समूह है, जो बहुसंख्यक धर्म है, धर्म के अनुयायी है, उनके द्वारा काफ़ी एक प्रकार से आप कह सकते हैं कि यातनाएँ प्रताड़नाएँ दी जा रही है, एक तरीके से उनको हाशिए में धकेलने का प्रयास हो रहा है। इनफैक्ट ये धकेले ही जो ऑलरेडी ये धकेल दिए गए हैं। तो creamy layer is a small section of the marginalised community. यह जो Creamy Layer है वो इन मार्जिनलाइज्ड इन सीमांत समूहों का एक छोटा सा भाग है that has reached the top of socio economic section in the communities. Yes, ये छोटा भाग जो अपने आप में चाहे वो सोशली हो चाहे वो इकोनॉमिकली हो अन्य कम्युनिटी से आगे है, अन्य कम्युनिटी से, अन्य कम्युनिटी के टॉप के ऊपर है। यानी कि अगर सपोज 100 ओबीसी है और इनमें से 20 ओबीसी जो है वो बिलियनर है, यानी कि करोड़पति है, अब्जपति है, तो ये जो 20 है they will be calculated as a creamy layer. देखिए क्या हुआ, मार्जिनलाइज्ड सेक्शन पूरा 100 का ओबीसी का, इनका एक small portion 20 which have reached the top of socio economic status, जिन, जिनके द्वारा आर्थिक या कोई भी सामाजिक परिदृश्य में वे आगे निकल गए हो अपने समूह से। तो ऐसे एक छोटे भाग को जो कि अपने आप में मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटी में ही फॉल करता है, उन्हें Creamy Layer कहा जाता है। ये इसकी एकदम सरल परिभाषा है, बहुत ही महत्वपूर्ण है परीक्षा के लिए और एक सामान्य समझ बनाने के लिए भी। उसके बाद देखें तो recommendations of Mandal commission was challenged in Supreme Court. Yes, देखिए मंडल कमीशन के द्वारा ही ये अनुशंसा दे दी गई थी कि भाई रिजर्वेशंस जो है, चाहे वो ओबीसी हो, चाहे वो एससी हो, चाहे वो एसटी हो, उनके लिए होना चाहिए। और उसके तहत तकरीबन ओबीसी को 27% आरक्षण आज मिल रहा है। 27% of reservation of total reservation is allotted to OBC alone. ठीक है, तो यहाँ इस मंडल कमीशन की अनुशंसाओं को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया था उस समय में, जब मंडल कमीशन ने अनुशंसाएँ दी, सरकार ने इस अनुशंसाओं को लागू किया उसके बाद। मगर सुप्रीम कोर्ट ने इंदिरा साहनी के केस में एक बहुत ही उच्चतम जजमेंट दिया और कहा कि भाई ये जो रिजर्वेशन है जो कि मंडल कमीशन के द्वारा जिनकी अनुशंसा हुई है वो तो अपने आप में बहुत ही अच्छे है, कॉन्स्टिट्यूशनल है और भी रहना चाहिए, क्योंकि जो आज पीड़ित प्रताड़ित समाज है जो हाशिए में जिनको धकेला धकेला गया है, वो जो समाज है उनके अपलिफ्टमेंट में, उनके उत्थान में ये आरक्षण बहुत ही मददरूप साबित होंगे, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस किया in Indira Sawhney case of 1992। Along with that Supreme Court also coined terminology called creamy layer. इनके साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने यह एक Creamy Layer नाम की टर्मिनोलॉजी को कॉइन किया, जिसको हमने समझा कि ये एक प्रकार का छोटा सा भाग है ऐसी मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटी का, और ये जो भाग है वो सोशली एंड इकोनॉमिकली टॉप के ऊपर है, अव्वल है। तो यहाँ से सुप्रीम कोर्ट ने जब से Creamy Layer का उदाहरण दिया, Creamy Layer को परिभाषित किया, तब से ये पूरी जो टर्म है वो बहुत ही चली और आज दिन तक हम उसके ऊपर चर्चा कर रहे हैं, बातें कर रहे हैं। परीक्षाओं में भी Creamy Layer के ऊपर काफ़ी सारी प्रश्न जो है, काफ़ी सारे प्रश्न पूछे जा चुके हैं, चाहे वो प्रिलिमिनरी पॉइंट ऑफ व्यू हो, चाहे वो मेंस पॉइंट ऑफ व्यू हो। और ऐसे मुद्दे होते हैं वो अपने आप में इंटरव्यू के लिए तो बहुत ही महत्वपूर्ण रहता है, क्योंकि जो इंटरव्यूअर है वह समझना चाहते हैं कि जो कैंडिडेट है, जो उम्मीदवार है उनके सामने बैठा है, क्या उसे भारत की जो सोशल संरचना है, जो भारत का सोशल स्ट्रक्चर है, उसके बारे में कुछ अंदाज़ा है या नहीं है। क्या उसे पता है कि भारत में ऐसे कितने लोग हैं जो ओबीसी को बिलोंग करते हैं, ओबीसी को बिलोंग करने के लिए क्या-क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, एससीज क्या होता है, एसटीज क्या होता है, उनकी हालत, उनका स्टेटस समाज में, ठीक है, उनका जो है आप, आप समझे कि उनकी वर्तमान हालत क्या है, ठीक है। तो ऐसे मुद्दे अपने आप में परीक्षा के तीनों तबकों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहते हैं, इसलिए हम यहाँ इसके ऊपर आज बात कर रहे हैं। तो ये बात रही पूरी Creamy Layer की। अब देखेंगे कि how it is determined. दो चीज़ें हैं, एक सरकारी नौकरियात के लिए जो सरकारी नौकरी करते हैं, और दूसरा है विदाउट सरकारी या जो है सरकारी नौकरियों के बगैर, यानी कि विदाउट गवर्नमेंट जॉब्स। दोनों के लिए अलग-अलग क्राइटेरिया है। विदाउट गवर्नमेंट जॉब्स का क्राइटेरिया जो है वो बहुत ही सिंपल है and we can explain it in a one sentence as like without government jobs के लिए इनकम को कैलकुलेट किया जाता है और इनकम की जो सीमा है वो आज वर्तमान आठ लाख है, आठ लाख प्रति वर्ष। यानी कि अगर कोई ओबीसी है और उनकी आय प्रति वर्ष आठ लाख से अधिक है तो वे Creamy Layer है, तो उनको आरक्षण का जो पूरा का पूरा आप समझिए कि जो फायदा है वो उनको नहीं मिलेगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ ऑब्जर्व किया था। सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ मात्र Creamy Layer की ही परिभाषा नहीं दी, मगर उसके साथ बताया कि जो व्यक्ति Creamy Layer में फॉल करता है, जो व्यक्ति Creamy Layer में इंक्लूड होता है, वो अपने आप में आरक्षण का लाभ नहीं ले पाएगा। आरक्षण का लाभ उन्हीं को मिलेगा जो ओबीसी में भी नॉन Creamy Layer में फॉल करते हैं, यानी कि उनकी आय आठ लाख से कम है या अगर वे गवर्नमेंट सर्वेंट है तो उनके लिए कुछ शर्तें हैं जो हम लोग आगे देखेंगे। मगर यहाँ सुप्रीम कोर्ट ने इंदिरा साहनी केस में दो चीज, तीन चीजें की। सबसे प्रथम, it upheld the validity of OBC reservation of 27% या 27% quota of OBC. Secondly, It coined the terminology called creamy layer. और तीसरा उन्होंने ये भी बताया कि जो लोग Creamy Layer में फॉल करेंगे वे आरक्षण का लाभ नहीं ले पाएंगे, उनको आरक्षण का लाभ नहीं दिया जाएगा। तो ये तीन चीजें यहाँ सुप्रीम कोर्ट ने ऑब्जर्व की थी। अब अगर गवर्नमेंट जॉब्स की बात करें, नॉन गवर्नमेंट जॉब्स की बात हो गई, जिनकी आय 8 लाख से अधिक है प्रतिवर्ष, वे Creamy Layer कह-, कहलाए जाएंगे, उनको लाभ नहीं मिलेगा आरक्षण का। मगर शर्त यह है कि इनमें एग्रीकल्चरल इनकम जो है ये 8 लाख में वो इंक्लूड नहीं होगी। यानी कि किसी की आय 15 लाख है किसी ओबीसी की, और 15 लाख में से 10 लाख एग्रीकल्चरल इनकम है, तो उनकी आय कुल 5 लाख ही मानी जाएगी और उसके तहत गिना जाएगा कि ये Creamy Layer में फॉल होते हैं या नहीं होते। Agricultural income is totally exempted. अब देखिए फॉर गवर्नमेंट जॉब्स में families of supreme court जजेस, सुप्रीम कोर्ट जजेस उनके बच्चे वे अपने आप में Creamy Layer है। अगर ओबीसी जज है तो उनके बच्चे Creamy Layer में फॉल करेंगे, they are not entitled to get any type of reservation benefits. Senior bureaucrats, military officials about colonel rank, one parent with group A job, both parents with group B job, ठीक है, तो इनके बच्चों को आरक्षण का, ओबीसी आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा। And promotion to a parent to group A before 40 years, 40 वर्ष की आयु के पहले अगर किसी व्यक्ति का, अगर किसी ओबीसी अधिकारी का प्रमोशन हो जाए ग्रुप ए के लिए, तो उसके बच्चे को Creamy Layer का, अ, जो है एक टैग जो है वो लग जाएगा और वो आरक्षण का लाभ नहीं ले पाएंगे, because they are not more calculated as a non creamy layer. ठीक है, तो इस तरीके से Creamy Layer का डिटर्मिनेशन होता है। दो चीजें हैं, सिंपल है गवर्नमेंट जॉब्स के लिए जिनमें कुछ चीजें याद रखनी है, मगर नॉन गवर्नमेंट जॉब्स के लिए कोई चीजें याद नहीं रखनी है। एक ही क्राइटेरिया है और वो है इनकम क्राइटेरिया, और वो है वर्तमान 8 लाख से अधिक की आय प्रति वर्ष। तो ये चीज है जो हमने यहाँ how it is determined में देखी। अब what is happening now की बात करें तो जैसे हमने देखा कि जो वर्तमान सत्र चल रहा है पार्लियामेंट का, भारतीय संसद का, जो मानसून सत्र है 2021 का, इनमें कुछ एमपीज ने, यानी कि 8 एमपीज ने यह दो प्रकार के questions related to creamy layer, related to revision of criteria for creamy layer उठाए हैं। तो ये एक मुद्दा है। सामने इसका जवाब देते हुए minister of state for social justice and empowerment Pratima Bhoumik said on July 20 that the subject is already under the consideration of the government. Yes, उन्होंने बताया कि भाई सरकार को मालूम है और सरकार इसके ऊपर विचार विमर्श कर रही है, जल्द ही सरकार कोई प्लान के साथ आएगी। ऐसा यहाँ ministry of state for social justice and empowerment की मंत्री, अ, प्रतिमा भौतिक ने यह माहिती दी संसद के पटल पर। तो ये आज की वर्तमान प्रक्रिया है। अब has it, uh, been ever revised or not? Yes, it has been revised over a period of time, मगर डेफिनेशन में रिवीजन हमें देखने को नहीं मिलता। जो रिवीजन देखने को मिलता है वो इनकम, अ, इनकम का जो अमाउंट है, जो स्लैब है, उसमें ही देखने को मिलता है। देखेंगे, yes, we have seen the revision but other than income limit.
No revision has been seen, यानी कि जो परिभाषा है, जो डेफिनेशन है Creamy Layer की, उसमें कोई फेरफार नहीं किए गए हैं, मगर जो कोई फेरफार किए गए हैं वो मात्र और मात्र इनकम स्लैब में ही किए गए हैं over a period of time. The current definition of creamy layer remains the same as spell out by DOPT, Department of Personnel and Training के द्वारा इसकी परिभाषा दी गई थी 8 सितंबर 1993 में, तो वही परिभाषा आज भी चल रही है। जो कुछ फेरफार हो रहे हैं वो इनकम स्लैब में ही हो रहे हैं, इनकम लेवल क्राइटेरिया में ही हो रहे हैं। Income criteria has been revised over time, yes, and it, it has been revised over 5 times. सितंबर 1990 में जब से प्रथम बार, अ, जो है ये Creamy Layer की बात शुरू हुई धीरे धीरे, तो तब 1 लाख प्रति वर्ष का क्राइटेरिया था। फिर 2004 में, यहाँ 93 है, फिर 2004 में it increase to 2.5 lakh per year. फिर अक्टूबर 2008 में it increased to rupees 4.50 lakh per year. 2013 में 6 लाख प्रति वर्ष, और आज जो चल रहा है वर्तमान वो सितंबर 2017 से बदला है और वो है 8 लाख प्रति ईयर। अब सरकार जो है या सरकार का जो एमपीज है वो इस इनकम क्राइटेरिया को फिर से रिवाइज करने का प्रयास करा, करवा रहे हैं या कर रहे हैं, और इसे 15 लाख या 12 लाख करने की मांग कर रहे हैं। मगर सरकार इसके ऊपर विचार कर रही है, सरकार नए अमेंडमेंट्स डेवलपमेंट्स के साथ आएगी तो वो एक अलग का प्रश्न है। मगर आज जो हमें देखना है वो ये है कि रिवीजन हुआ है, डेफिनेशन में रिवीजन नहीं हुआ है, मात्र और मात्र इनकम का क्राइटेरिया बदला है, और वो भी 5 बार 1 लाख से शुरू हुआ था, आज 8 लाख प्रति वर्ष है। ये बात महत्वपूर्ण है। अब अगर टाइमलाइन देखें कि ओबीसी, ओबीसी का Creamy Layer, ये जो सारी चीज़ें हैं उसका इवोल्यूशन कैसा हुआ, तो हमारे सामने एक टाइमलाइन है जो अपने आप में हमारे मुख्य परीक्षा के लिए भी महत्वपूर्ण है, साथ ही में हमारे इंटरव्यू व प्रिलिमिनरी के लिए भी महत्वपूर्ण है। देखेंगे एक एक बिंदु है समय का। अगस्त 1990 में mandal commission reservation OBC 27%, yes. फिर नवंबर 92 में supreme court held upheld reservation, yes, Indira Sawhney case, जिसका जिक्र हमने किया और जिनमें सुप्रीम कोर्ट ने बताया कि ये जो आरक्षण है वो बहुत ही व्याजबी है, होना ही चाहिए, और इसमें कुछ फेरफार किए, और ये फेरफार थे कि जो Creamy Layer में फॉल करते हैं उनको आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा, अन्यथा आरक्षण जो है वह अच्छे है। Coined creamy layer in 1992 by supreme court. फिर अगस्त 1993 में एक committee under chairmanship of R N Prasad, ये इंपॉर्टेंट है, was formed for determining the criteria of creamy layer. ये सुप्रीम कोर्ट का ये ऑर्डर आ गया, जजमेंट आ गया, फिर सरकार को प्रतिक्रिया देनी थी, सरकार को काम बताना था सुप्रीम कोर्ट को कि भाई आपने जैसा कहा वैसा हमने करने के लिए एक कमेटी की रचना कर दी है जो कि आर एन प्रसाद के अध्यक्षता में थी। ये बात हमें याद रखनी है, महत्वपूर्ण है।
फिर सितंबर 1993 में डीओपीटी लिस्टेड सम रैंक्स, यह कमेटी ने अपने हिसाब से अध्ययन करके, संशोधन करके डीओपीटी को बताया। डीओपीटी ने सितंबर 1993 में एक सूची जारी की जिनमें कुछ रैंक्स एंड सर्विसेज जारी थी और कहा गया कि भाई जो व्यक्ति इन रैंक्स इन सर्विसेज के साथ जुड़े हुए हैं उनके बच्चों को Creamy Layer माना जाएगा और उनको ओबीसी कोटा रिजर्वेशन का लाभ नहीं मिल पाएगा। And after that in October 2004 DOPT clarification was came out and they clarified that agriculture income is not clubbed, यानी कि एग्रीकल्चर इनकम जो है इसमें uh, गिनी नहीं जाती और वो एक तरीके से एग्जेम्प्टेड है। तो यहाँ ये पूरी की पूरी टाइमलाइन है। शुरुआत करनी है हमें मंडल कमीशन से, जिन्होंने ओबीसी को 27% आरक्षण देने की अनुशंसा दी। फिर सरकार ने अनुशंसा जो है उसको लागू किया और आरक्षण दिया। उसके विरुद्ध में एक प्ली सुप्रीम कोर्ट में फाइल हुई 1982 में। उस प्ली को जो है जवाब देते हुए इंदिरा सोहनी केस में 1992 में सुप्रीम कोर्ट ने कोटा रिजर्वेशन को वैलिड बताया और Creamy Layer नामक एक परिभाषा की घोषणा की या उसको जन्म दिया। फिर वो Creamy Layer के क्राइटेरिया को तय करने के लिए आर एन प्रसाद की चेयरमैनशिप में एक कमेटी का गठन हुआ, जिन्होंने डी डीओपीटी को कुछ अनुशंसाएं दी। उन अनुशंसाओं के ऊपर डीओपीटी ने 1993 के सितंबर में एक सूची जारी की जिनमें कुछ रैंक्स, कुछ सर्विसेज के नाम थे और बताया कि भाई जो व्यक्ति इनके साथ जुड़े हुए हैं, इन सर्विसेज के साथ, इन डिपार्टमेंट्स के साथ, उनके बच्चों को Creamy Layer गिना जाएगा या उन, उन परिवारों को ही Creamy Layer गिना जाएगा और उनको कोटा रिजर्वेशन का लाभ नहीं मिल पाएगा। And after that there was a one clarification regarding the agricultural income, और डीओपीटी ने बताया कि भाई एग्रीकल्चरल इनकम जो है उनकी गिनती यहाँ Creamy Layer के क्राइटेरिया में नहीं की जाती। ठीक है, तो incomes other than agricultures are calculated while evaluating the creamy layer in OBC. तो ये पूरी टाइमलाइन है, अति महत्वपूर्ण है, आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। साथ ही में हमारी साइट तकरीबन एक हफ्ते में रेडी हो जाएगी, तो आप यहाँ, आप हमारी साइट से भी यह पूरा जो डॉक्यूमेंट है वो यहाँ से उठा सकते हैं। In the form of blog भी आप रीच कर सकते हैं और अपने आप में एक पीडीएफ का भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो फिलहाल आप यहाँ इन चीज़ों को समझने का प्रयास कीजिए। तो ये बात रही पूरी Creamy Layer की और उसके बारे में जो जो डेवलपमेंट्स रहे उनकी। साथ ही में इस मुद्दे को लेकर एक प्रश्न जो है वो मॉडल हमारे सामने है, जो प्रिलिमिनरी पॉइंट ऑफ व्यू से है। वैसे यहाँ मुख्य परीक्षा में भी ये मुद्दा पूछा जा सकता है, जैसे मैंने आपको बताया इंटरव्यू में भी पूछा जा सकता है, क्योंकि ओवरऑल जो इंटरव्यूअर होते हैं वे ऐसे सोशल इश्यूज के ऊपर जो है ज़्यादा लीन रहते हैं, क्योंकि अपने आप में भारत की यह एक बुरी वास्तविकता है। तो यहाँ से जो प्रिलिमिनरी पॉइंट ऑफ व्यू का प्रश्न है वो आपके सामने है, जिनमें हमें कथन दिए गए हैं और निम्नलिखित कथनों के ऊपर हमें विचार करना है। चार कथन है। पहला कथन कहता है कि वर्तमान ओबीसीज के लिए आरक्षण सत्ताईस फीसद है। दूसरा, ओबीसीज के आरक्षण को बढ़ाने की बात पर सरकार विचार कर रही है।
ओबीसी आरक्षण कोटा में से Creamy Layer को भी लाभ मिलता है और Creamy Layer का विचार सुप्रीम कोर्ट यानी कि सर्वोच्च न्यायालय ने वर्ष उन्नीस सौ बानवे में दिया था। हमारे पास ऑप्शन है जिनमें से हमें सत्य वाक्य वाक्य को चुनना है। पहले इन कथनों को पढ़ना है, इनके ऊपर विचार करना है, फिर बाद में संयम से इनका उत्तर देना है। सत्य कथन कथनों को हमें चुनना है। ऑप्शन ए कहता है केवल एक, दो और तीन सत्य है, यानी कि चौथा गलत है। ऑप्शन बी कहता है केवल दो, तीन और चार सत्य है, यानी कि पहला कथन गलत है। ऑप्शन सी कहता है केवल एक और चार सत्य है, एंड ऑप्शन डी कहता है केवल दो और तीन सत्य है। तो आपको इसका सही जवाब देने का प्रयास करना है। हमारी तरफ से इसका सही जवाब इस सेशन के प्रीमियर होने के कुछ घंटों के बाद कमेंट सेक्शन में पिंड अप किया जाएगा, आप वहां से रेफरेंस ले सकते हैं। अब आज का दूसरा बिंदु है जो कहता है कि cycle of low growth, higher inflation. Yes, आज जो inflation का रेट है वो बहुत ही ज़्यादा है, हम लोग फील कर रहे हैं क्योंकि fuel prices are going up day by day, और वो फ्यूल प्राइसेस का जो इंक्रीज है वो धीरे धीरे पूरी इकोनॉमी में परकुलेट हो रहा है और हमारी जो एसेंशियल गुड्स है उसमें भी हमें तेज़ी देखने को मिलती है, inflation देखने को मिलता है। तो अल्टीमेटली कॉमन आदमी जो सामान्य वर्ग है, सामान्य जो व्यक्ति है, उसे भी आज inflation का एक अनुभव या inflation की अनुभूति हो रही है। समझेंगे। सबसे प्रथम अगर फोटोग्राफ की बात करें तो के शेप्ड रिकवरी, यस हमने वी शेप्ड सुना था, मगर ये के शेप्ड जो है ये एक नया प्रकार की रिकवरी है। क्यों होती है के शेप्ड रिकवरी वो देखना है, इसी चर्चा में देखेंगे और इसके लिए ही ये चर्चा अपने आप में महत्वपूर्ण है। प्लस अगर आज की पूरी चर्चा की बात करें और मुद्दों की बात करें तो तीन ब्रॉड मुद्दे हैं। सबसे प्रथम कहता है की पॉइंट्स ऑफ द आर्टिकल, यानी कि जो आज आर्टिकल The Hindu में पब्लिश हुआ है वो अपना आप में महत्वपूर्ण है, उसके बारे में देखेंगे। फिर what is key shaped economicrecovery, इसको समझेंगे, और उसके बाद what is minskymovement, ये भी एक इकोनॉमिक डेवलपमेंट का या इकोनॉमिक ग्रोथ का या इकोनॉमिक रिकवरी का अपने आप में एक, अ, जो है एक अलग सा कॉन्सेप्ट है जिसे हम लोग समझने का प्रयास करेंगे। शुरू करेंगे हमारी मूल बात की पॉइंट्स ऑफ आर्टिकल्स है। देखिए तीन बड़े बिंदु देखने हैं की पॉइंट्स ऑफ आर्टिकल में, जिसके तहत हम पूरा जो लेखक का जो व्यू पॉइंट है वो समझने का प्रयास करेंगे। सबसे प्रथम समझना है, according to right economist government does not need to do anything with the economy and it will revive itself. Yes, जो राइट विंग इकोनॉमिस्ट है वे समझ रहे हैं कि आज विश्व में जो अलग-अलग राष्ट्रों की सरकारें हैं उनको कुछ नहीं करना है, मतलब कुछ समय के चलते जैसे ही कुछ समय पसार होगा तो जो, जो इकोनॉमिक रिकवरी है वो अपने आप में बूस्ट होगी, सरकार का कोई इसमें रोल नहीं है। कुछ राइट विंग ऐसा इकोनॉमिस्ट या, अ, ऐसे अर्थशास्त्रियों को लगता है, मगर वे लोग ऐसा एनविसेज कर रहे हैं कि जो 1921 जो ग्रेट डिप्रेशन था उसमें जिस तरीके से जो इकोनॉमी अपने आप में रिवाइव होती दिख रही है वैसा रिवाइवल हमें यहाँ दिखेगा। मगर there is a difference between the, uh, Great Depression of 1929-1930 and COVID triggered depression of 2020-21, दोनों में ह्यूज डिफरेंस है। वो कुछ राइट विंग इकोनॉमिस्ट समझने का जो है नाम नहीं ले रहे या समझ नहीं पा रहे हैं। जैसे मैंने बताया कि as it revived in the case of depression, great depression, वैसे लोग यहाँ कोविड ट्रिगर्ड डिप्रेशन को भी ट्रीट कर रहे हैं, मगर कुछ फेरफार है। तो argument is fallacious on few accounts. Yes, fallacious यानी कि गलत है, ये जो दलील कर रहे हैं या की जा रही है वो अपना आप में गलत है on few accounts such as demand contraction. जब डिमांड कॉन्ट्रैक्शन 1929-30 के डिप्रेशन में हुआ था तो वो demand revival second world war से हुआ था, सेकंड वर्ल्ड वॉर, ठीक है, क्योंकि उसमें काफ़ी सारी खरीदियाँ जो है की गई थी, इंटरनेशनल खरीदियाँ हुई थी, तो that triggered demand, that boosted demand, तो वहाँ रिवाइवल हो गया था। मगर यहाँ कोई युद्ध की गुंजाइश हमें देखने को नहीं मिलती पोस्ट कोविड। फिर inflation, तब inflation जो है वो नहीं था, आज inflation है, इसके सामने में लड़ना पड़ेगा, तो that is the different thing. And उसके बाद है इंटरेस्ट रेट्स। इंटरेस्ट रेट में भी सेम ही चीज, और यहाँ एक बिंदु और आएगा और वो बिंदु रहेगा एनपीए। तब विश्व के किसी भी देश के सामने एनपीए की समस्या नहीं थी, मगर आज भारत समेत बड़े-बड़े देशों के सामने एनपीएस, बढ़ते एनपीएस की समस्या है, ठीक है। तो इन तीन चार मुद्दों के सामने अगर देखें तो जो ये राइट विंग एक्टिविस्ट या राइट विंग जो इकोनॉमिस्ट है, सॉरी, उनके द्वारा जो दलील पेश की जा रही है वो दलील हमें गलत देखने को मिलती है या गलत साबित होगी, ऐसा हमें यहाँ से प्रतीत होता है। उसके बाद देखें भारत का सिनेरियो, भारत का केस, तो inflation is in India is being imported through a combination of high commodity prices and high asset price inflation caused by ultra loose. Yes, जैसे पूरे विश्व में अर्थतंत्र जो है वो खत्म हो गया कोविड महामारी की वजह से, आर्थिक प्रवृत्तियों पर प्रतिबंध लगे, कई कई देशों ने नेशनल लॉकडाउन देखे, एकदम स्ट्रिंजेंट लॉकडाउन देखे, तो इसकी वजह से अब वहाँ की जो सेंट्रल बैंक्स है वो अपनी अपनी इकोनॉमीज को रिवाइव करने के लिए बहुत ही लूज मॉनेटरी पॉलिसी का इस्तेमाल कर रही है। यानी कि जो टाइट मॉनेटरी पॉलिसी होनी चाहिए वो टाइट नहीं है, मगर वो मॉनेटरी पॉलिसी लूज है, क्योंकि इकोनॉमी में ज़्यादा से ज़्यादा लिक्विडिटी हो, इकोनॉमी में ज़्यादा से ज़्यादा डिमांड बढ़े, इस डिमांड की वजह से जीडीपी बढ़ेगा, जीडीपी की वजह से ओवरऑल ग्रोथ जो है वो बढ़ेगा। तो यहाँ कहा जा रहा है कि भारत का जो आज inflation है वो बाहर के अर्थतंत्रों ने जो लूज मॉनेटरी पॉलिसी अपनाई, जो एकदम ढीली जो वित्तीय नीति या आर्थिक नीति अपना रहे हैं, उनका नतीजा है आज भारत में inflation.
FPI, foreign portfolio investors, have directed their liquidity towards India, but India has a low market capitalization. Yes, काफ़ी फंड है या एफपीआई में, जैसे मैं कई सारे आंकड़े देखे, मगर यहाँ भारत की जो यूटिलिटी है मार्केट कैपिटलाइजेशन की वो बहुत ही कम है। तो भारत इन लिक्विडिटी का इन्वेस्टर्स के द्वारा ये जो फ्लो आ रहा है, कैश फ्लो आ रहा है या इन्वेस्टमेंट फ्लो आ रहा है, उसका लाभ भरपूर मात्रा में नहीं ले पाएंगे, क्योंकि most of the Indian population do not own equity और बॉन्ड्स। यस, पहले तो संगठित क्षेत्र के साथ ही नहीं जुड़े होते हैं, बैंक अकाउंट ही नहीं होते हैं, मगर प्रधानमंत्री जनधन योजना के बाद इसमें कुछ, अ, जो है इस परिस्थिति में कुछ सुधार आया है, मगर आज भी maximum number of Indians do not possess equity और बॉन्ड्स। ठीक है, तो ये अपने आप में वे असंगठित क्षेत्र के साथ ही अभी भी जुड़े हुए हैं, ऐसा हम लोग अनुमान निकाल सकते हैं। Plus fuel price are contributing in inflation. जैसे मैंने आपको बताया कि फ्यूल प्राइस वे धीरे-धीरे परकोलेट होते हैं, ठीक है, और समाज के आखिरी वर्ग तक राइजिंग ऑफ फ्यूल प्राइस जो है वो अफेक्ट करते हैं या उसका प्रभाव पड़ता है। Uh, contributes in the rise of wage, क्योंकि फ्यूल प्राइसेस बढ़ेंगे तो जो वेज है वो भी बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि फ्यूल की जो लागत है वो बढ़ जाएगी। तो कोई भी व्यक्ति जो है वो अपनी एसेंशियलिटीज संपूर्ण करने के लिए at the end of the month ज़्यादा पैसे, अ, जो है पे करेगा, तो उसको सामने ज़्यादा रिटर्न भी मिलना चाहिए, रेम्यूनरेशन भी मिलना चाहिए। तो it contributes in the rise of wages and prices of other essential commodities. और उसके साथ ही जो एसेंशियल कमोडिटीज़ है जिनमें वेजिटेबल्स है, खाने पीने की अन्य चीज़ें हैं, दवाइयाँ हैं, इन सारी चीज़ों में भी हमें यहाँ बढ़ावा देखने को मिलेगा only due to the rise in fuel prices. और ये फ्यूल प्राइस के कई सारे कारण हैं। एक तो इंटरप्टेड ग्लोबल सप्लाई चेन है, क्योंकि जैसे आपको मालूम है कोविड की वजह से जो ग्लोबल सप्लाई चेन में जो इंटरप्शंस खड़े हो रहे हैं दे वर नेवर बिफोर, यानी कि नंबर ऑफ, अ, जो कंटेनर्स है वे इंटरलैंड में चले गए हैं, सप्लाई चेन में उनको लाना, अ, जो है एक, एक कमेंडेबल टास्क होगा। लो अवेलेबिलिटी ऑफ कंटेनर्स, आज भारतीय जो एक्सपोर्टर्स है वे इस मुद्दे के, अ, मुद्दे से प्रभावित है, अधिकतम प्रभावित है। तो ऐसा कई सारे बिंदु है जिसकी वजह से यहाँ फ्यूल प्राइसेस बढ़ रहे हैं। एक बिंदु ये है कि भारत की टैक्सेशन पॉलिसी फ्यूल्स के ऊपर बहुत ही आक्रामक है, बहुत ही ज़्यादा मात्रा में टैक्सेस सरकार यहाँ से कलेक्ट कर रही है, तो ये भी कंट्रीब्यूट कर रहा है फ्यूल प्राइसेस में। तो due to many multiple characters right now fuel prices is increasing in India and it is triggering the increase of inflation as well. ठीक है, तो ये बात रही भारत के केस की और ये सारी बातें रही आर्टिकल की। अब उसके बाद देखें तो हमें समझना है what is K shaped economic recovery. जैसे हमने वी शेप्ड देखा था, आप भी उसके वा-, वा-, उससे वाकिफ है क्योंकि आ, हमने देखा था कि कैसे हमारा जो ग्रोथ है वो माइनस ट्वेंटी थ्री पॉइंट नाइन से फिर से धीरे धीरे रिवाइव होना शुरू हुआ। माइनस ट्वेंटी थ्री पॉइंट नाइन से माइनस सेवन पॉइंट नाइन हुआ, फिर उसमें से पॉजिटिव हुआ। तो we were actually envisaging V shaped recovery, मगर आज जो परिस्थिति है वो कुछ ये है कि आज हमें ये के शेप्ड रिकवरी देखने को मिलती है। समझेंगे ये क्यों के शेप्ड इसे कहते हैं और कैसे ये काम करती है। सबसे प्रथम हम अगर देखें तो there are many types of economic recoveries, there are many type of economic recoveries and which are known from alphabet, जैसे L shaped, V shaped, U shaped, W shaped, K shaped. आज हमें जो बात करनी है वो बात करनी है के शेप्ड के ऊपर। What is it this? It is a type of economic recovery wherein following a recession different parts of the economy recover at different rates, times or magnitude. Yes, ये एक ऐसी स्थिति है कि फॉलोइंग ए रिसेशन यानी कि मंदी के बाद जब रिवाइवल की बारी आती है, रिवाइवल का समय आता है, तब अर्थतंत्र के अलग-अलग जो सेक्टर्स है, अलग-अलग क्षेत्र है, वो अलग-अलग तेजी से, अलग-अलग तीव्रता से फिर से रिकवरी करना शुरू करेंगे, नहीं कि एक साथ। ठीक है, ये बहुत ही समझने वाली बात है, क्योंकि अगर यहाँ देखें तो हम इंडस्ट्रीज को बहुत ही तेजी से आगे जाता देखेंगे, वहीं जो टूरिज्म है, जो ट्रैवलिंग है, वो धीरे-धीरे रिज्यूम होगा। अभी भी लोग जो है वो डर रहे हैं, तीसरे लहर का खतरा है, तो इन सारी चीज़ों की वजह से यहाँ अभी भी जो करंट देखना चाहिए, जो स्पाइक देखना चाहिए, वो यहाँ देखने को नहीं मिलता। तो यहाँ डिग्री में तफावत आया, एक सेक्टर है इंडस्ट्री वो ऊपर जा रहा है, वहीं एक सेक्टर जो है वो धीरे-धीरे आगे बढ़ रहा है। So this particular, uh, situation triggers K shape economy. यहाँ तस्वीर के माध्यम से, uh, मैंने आपके लिए, uh, जो है ये चीज़ें समझाने का प्रयास किया है। देखिए ये के शेप है, दिस इज के शेप। इनमें रिकवरिंग इंडस्ट्रीज कौन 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 सी है, तो टेक्नोलॉजी जिनमें आईटी प्रमुख है, रिटेल है, सॉफ्टवेयर सर्विसेज है। वहीं जिन इंडस्ट्रीज को अभी समय चाहिए रिकवर होने के लिए, उनमें ट्रैवल है, एंटरटेनमेंट है, हॉस्पिटैलिटी है, फूड सर्विस है। So this presents a K shape graph in front of us, और इसीलिए इस पर्टिकुलर इकोनॉमी को आज के शेप इकोनॉमी कहते हैं। आज भारत में भी यही हाल है। शुरुआत में हमने वी शेप देखा, मगर फिर उसके बाद धीरे-धीरे कुछ क्षेत्र बहुत ही तेजी से बढ़ रहे हैं ऊपर, कुछ क्षेत्र बहुत ही मंद गति से बढ़ रहे हैं, जो अपने आप में के शेप इकोनॉमी या के शेप इकोनॉमिक रिकवरी का ग्राफ हमारे सामने प्रस्तुत करते हैं। ठीक है, तो ये बात रही के शेप रिकवरी की। सिंपल है, क्षेत्रवार अलग-अलग क्षेत्रों का, अ, रिकवर होना अपने समय से, अपनी गति से, उसे के शेप कहते हैं।
फिर उसके बाद देखें तो एक मिन्स्की मूवमेंट नामक एक टर्म है, एक आइडियोलॉजी है जो कि इकोनॉमिक्स में है, महत्वपूर्ण है। हमारे मेंस में हमें ये काम लग सकती है, हमारे इंटरव्यू में भी हमें ये काम लग सकती है। देखेंगे क्या है। Minsky movement, it was coined by an American economist called Hyman Philip Minsky. उसका पूरा नाम हेमन फिलिप मिस्की है और उनके द्वारा ये पूरी जो टर्मिनोलॉजी है वो कॉइन की गई थी। It refers to an onset of market collapse brought by brought on by reckless speculation activity. Yes, recession के बाद जब फिर से मार्केट में कोई उछाल आए, कोई करंट दिखे, तब एक रेकलेस स्पेकुलेशन होता है कि भाई ये चीज जो है वो तो आगे जाएगी, जो है बहुत बढ़ेगी इत्यादि चीजें। और इस रेकलेस स्पेकुलेशन से जो बड़े इन्वेस्टर्स होते हैं वे इनमें अपना फंड डालते हैं, ठीक है। और अपने आप में ये एक अनसस्टेनेबल बुलिश पीरियड है। ये बुलिश पीरियड जरूर है, तेजी वाला पीरियड है, मगर अनसस्टेनेबल है, ये कभी भी कोलैप्स हो सकता है, ठीक है। तो इस प्रकार की जो सिचुएशन है इसे मिन्स्की मूवमेंट कहते हैं। और काफी सारे अर्थ अर्थशास्त्री है या अर्थशास्त्रियों का समूह है जो ऐसा मानता है कि भारत में आज मिन्स्की मूवमेंट लग गई है। देखेंगे, ठीक है। तो ये बात रही मिन्स्की मूवमेंट की। अब इसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक है। There are three distinct characteristic of the movement. देखेंगे सबसे प्रथम है कि cautious lending and risk aversion by banks. Yes, एक ऐसा बिंदु जब लॉकडाउन भारत में लागू हुआ, नेशन वाइड लॉकडाउन, यानी कि तेईस या पच्चीस मार्च 2020, जब राष्ट्र संबोधन के बाद हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा ये घोषणा की गई थी, ठीक है। तो वो समय था प्रथम स्टेज जिनमें बैंक्स जो है वो अब रुक जाएंगी ज़्यादा लेंडिंग करने में, और जो रिस्क अवर्शन है उसके ऊपर भी ध्यान देगी, यानी कि जो रिस्क है उसका निवारण करने का प्रयास करेगी। अपने आप में बैंक जो है वो अपने मनी को, अपने फंड को एक प्रकार से पकड़ के रखेगी, मार्केट में छोड़ेगी नहीं। दूसरा स्टेज कहता है कि lending to trustworthy investors which are able to pay back principal and interest. Yes, दूसरा स्टेज है कि फिर रिकवरी के बाद धीरे धीरे फिर से सब रिस्टोर हुआ, तो बैंक भी अब अपना जो क्रेडिट लेंडिंग है वो प्रोसेस फिर से रिज्यूम कर गई। तो यहाँ they lend to a trustworthy investors, bank ऐसा आइडेंटिफाई करेगी कुछ क्राइटेरिया की मदद से, और उनमें से जो भरोसा लायक जो अपने जो ग्राहक है, जो कस्टमर्स है, उनको लेंडिंग करेगी कि जो अपने आप में प्रिंसिपल्स और इंटरेस्ट दोनों बैंक को वापस कर सके। ये दूसरा बिंदु, दूसरा स्टेज है। तीसरा स्टेज कहता है कि स्टेज ऑफ यूफोरिया, यानी कि आनंद, हर्षोल्लास का समय।
बैंक को कोई चिंता नहीं है कि जो पैसा हम लोग दे रहे हैं in the form of loan क्या वो वापस आएंगे या नहीं आएंगे। बैंक को मात्र और मात्र अपना प्रिंसिपल वापस चाहिए, अगर इंटरेस्ट ना भी आए तो भी चलेगा। This is the third stage. ठीक है, तो ये तीन स्टेज है मिन्स्की मूवमेंट के जो भारत में अपने आप में देखने को मिल रहे हैं आज। ठीक है, एंड जैसे मैंने आपको बताया कि कुछ अर्थशास्त्रियों के द्वारा ऐसा कहा जा रहा है कि India has reached its Minsky moment. तो ये पूरी चीज थी जो मैं यहाँ आज इस मिन्स्की मूवमेंट के बारे में समझनी थी, देखनी थी, जो हमने समझने देखने का प्रयास किया। अब एक चीज मुझे आपको बतानी है, वो ये है कि अगर भारत के संदर्भ में देखें, ठीक है, तो हमें यहाँ समझना है कि जो सबसे प्रथम तो जो डिमांड में कॉन्ट्रैक्शन है वो यहाँ भारत में देखने को मिल रहा है, शत प्रतिशत देखने को मिल रहा है, क्योंकि एक बाजू कोविड महामारी की वजह से काफ़ी नौकरियां जो है वो खत्म हो गई, प्लस अनलॉकिंग प्रोसेस में जो नौकरियां रिस्टोर हुई उसमें भी पैकट्स आए, यानी कि जो रेम्यूनरेशन उनको मिलता था प्री कोविड वो अब लगभग लगभग आधा हो गया है। तो यहाँ डिमांड कॉन्ट्रैक्शन तो भरपूर है। inflation की बात करें तो कोई भी सेंट्रल बैंक के पास inflation को कम करने के लिए टूल होता है जिसे मॉनेटरी पॉलिसी कहते हैं, मॉनेटरी टूल्स कहते हैं, और उनमें भी रेपो और रिवर्स रेपो। ठीक है, रेपो और रिवर्स रेपो। तो सेंट्रल बैंक के लिए, यहाँ भारत की सेंट्रल बैंक के लिए वही एक आखिरी रास्ता है कि वो रेपो रेट को बढ़ा दे। अब अगर रेपो रेट को बढ़ा दिया तो लोन जो है वो महंगी होंगी, लोन विल राइज, यानी कि, अ, उसकी जो कॉस्ट है वो महंगी होगी, which will trigger in decreasing in demand. तो फिर से यहाँ डिमांड कॉन्ट्रैक्शन का जो आज जो प्रश्न है वो दुगना होगा और तीव्र होगा। तो यहाँ ये inflation की बात है। रही बात इंटरेस्ट रेट्स की, तो यही इंटरेस्ट रेट का मुद्दा यहाँ हम लोग रेपो एंड रिवर्स रेपो के साथ जोड़ सकते हैं और समझने का प्रयास करते हैं। तो भारत के संदर्भ में अगर देखें तो without any type of policy intervention, without any type of government's interference, our Indian economy will continue to run on the path of K-shaped recovery. Overall जो रिकवरी है वो हमें देखने को नहीं मिलेगी, मगर कुछ क्षेत्र में रिकवरी देखने को मिलेगी, कुछ क्षेत्र में हमें रिकवरी देखने को नहीं मिलेगी। तो यही आज चीज़ें थी जो आज हमें इस मुद्दे के तहत समझनी थी। यहाँ से काफ़ी सारे प्रश्न निकल सकते हैं जो मैं आपको बताता आया हूँ, मगर इसमें से जो एक मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से प्रश्न निकल सकता है उसका मॉडल हमारे सामने है जो आपके स्क्रीन के ऊपर है। भारतीय अर्थतंत्र वर्तमान के-शेप्ड आर्थिक पुनःप्राप्ति से कैसे निकल सकता है, साथ ही मिन्स्की मूवमेंट क्या है आपके शब्द में समझाइए। तो ये हिंदी का था। इंग्लिश वर्जन की बात करें तो how Indian recovery या how Indian economic recovery can come out from K shaped economic recovery and what is Minsky movement, explain in your own words. तो आप यहाँ इस मुद्दे के ऊपर अपना मुख्य परीक्षा का उत्तर लिखने का प्रयास कर सकते हैं, उसकी कोशिश कर सकते हैं। तो यही चीज़ थी आज जो मैं समझनी थी इस संयुक्त जो है उपाख्यान के तहत दो महत्वपूर्ण बिंदु देखे, दोनों ही सिविल सर्विस एवं अन्य प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। तो आज इतना ही, हम लोग मिलेंगे अगले दिन अगले संपादकीय लेखों के साथ, उसके संशोधन व विश्लेषण के साथ। साथ ही में हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज ही ग्रोथ मोड UPSC के साथ जुड़े और अपना जनरल स्टडीज जो है उसे बेहतर बनाए और आपके सर्कल में भी हमारी चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, ताकि जो यह वैल्यू रिच कंटेंट है वो आप सब तक आसानी से पहुंच सके। तो दीजिए इजाज़त, हम लोग मिलेंगे। Till then stay tuned, stay safe. जय हिंद।